Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे class 10th के chapter 1 के question answers को, जो कि है हमारा internet basics. और इस चैप्टर को मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं। अगर आप लोगों ने एक्सप्लेनेशन वाले जो वीडियो हैं वो नहीं देखे हैं तो देख लेना। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के question answers को। तो सबसे पहले जो है हम कंप्लीट करेंगे इस चैप्टर के Theoretical Questions को, जो कि आपके अनसॉल्व हैं। इन क्वेश्चंस को जो है हमें सॉल्व करना है। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, discuss the components of URL with an example. मतलब जो भी यूआरएल के कंपोनेंट होते हैं वो सारे आपको बताने हैं और विद एग्जाम्पल आपको बताने हैं। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं, क्या होगा आंसर देखिए। तो देखिए, जैसा कि हमने डिस्कस करा था यूआरएल के जो कंपोनेंट होते हैं वो क्या-क्या होते हैं। देखिए कंपोनेंट जो है यूआरएल के क्या है, पहला कंपोनेंट हमने डिस्कस करा था स्कीम। अब स्कीम क्या होता है, ये जो है फर्स्ट पार्ट होता है वेब एड्रेस का, मतलब जो यूआरएल होता है उसका जो पहला पार्ट होता है उसी को बोलते हैं स्कीम। इसको प्रोटोकॉल आइडेंटिफायर भी बोलते हैं। अगर हम बात करें इस यूआरएल की, यहाँ पे देखिए मैंने यूआरएल का एग्जांपल लिया है। तो अगर हम बात करें ये वाला जो पार्ट है, मतलब कि एच टी टी पी एस जो लिखा हुआ है इसी को बोलते हैं स्कीम। ये हो जाएगा हमारा स्कीम वाला पार्ट। तो पहला कंपोनेंट तो होता है हमारा यूआरएल का ये। इसके बाद में सेकंड कंपोनेंट की बात करें तो होता है हमारा होस्ट। होस्ट का मतलब होता है, ये बताता है कि जो वेब पेज है वो कहाँ पे स्टोर हो रहा है, मतलब कहाँ पे होस्ट हो रहा है, कौन उसको होस्ट कर रहा है। तो यूआरएल में जो डब्ल्यू डब्ल्यू लिखा होता है आपका, इसी को बोलते हैं होस्ट। अगर यहाँ पे नीचे एग्जाम्पल में देखें हम, यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल, ये यूआरएल मैंने यहाँ पे दे रखा है और यूआरएल मैंने सभी का सेम ही रखा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें ये डब्ल्यू डब्ल्यू वाला जो पार्ट है इसी को बोलते हैं होस्ट। हमारा जो यूआरएल में से डब्ल्यू डब्ल्यू जो होता है वो हो जाता है होस्ट। तो ये हो गया सेकंड कंपोनेंट किसका, यूआरएल का। इसके बाद में थर्ड कंपोनेंट होता है डोमेन। तो इसको भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। डोमेन क्या होता है, ये जो है आपका होस्ट के बाद में आता है, मतलब कि जो डब्ल्यू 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 होता है उसके बाद में आपका डोमेन आता है। और डोमेन में क्या होता है, वेबसाइट का नेम होता है और उसके साथ में जो भी एक्सटेंशन होती है वेबसाइट की वो रहती है। जैसे कि इस एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो इस एग्जाम्पल में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डब्ल्यू डब्ल्यू के बाद में क्रिकबज डॉट कॉम। तो क्रिकबज डॉट कॉम ये आपका डोमेन हो जाएगा, मतलब कि जो क्रिकबज है वो तो डोमेन नेम हो जाएगा और डॉट कॉम जो है वो यहाँ पे डोमेन नेम एक्सटेंशन हो जाएगा। तो इसीलिए क्रिकबज डॉट कॉम को बोलेंगे हम डोमेन, इस पूरे को बोलते हैं हम डोमेन। जो क्रिकबज डॉट कॉम लिखा हुआ है इसी को बोलते हैं डोमेन। इसके अलावा यूआरएल में फोर्थ कंपोनेंट भी होता है। फोर्थ कंपोनेंट क्या होता है, दैट इज पाथ। अब पाथ क्या होता है, जो यूआरएल का लास्ट पार्ट होता है उसको बोलते हैं पाथ। मतलब कि ये बताता है कि जो वेब पेज है वो किस डायरेक्टरी में है, वेबसाइट में मतलब कहाँ पे हैं आप, कौन सी डायरेक्टरी में आप हैं। तो यहाँ पे अगर हम इस यूआरएल की हेल्प से पाथ को समझें कि पाथ क्या है, तो पाथ को देखिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे भी मैं बता दे रहा हूँ। पाथ देखिए यहाँ पे क्या होगा, ये वाला जो पार्ट था वो हमारा स्कीम हो गया, ये जो था हमारा होस्ट हो गया और ये जो था हमारा डोमेन हो गया। इसके बाद में देखिए ये स्लैश लगा के जो लिखा हुआ है ये इतना पार्ट, मतलब कि जो न्यूज़ तक जो लिखा हुआ है इसको बोलेंगे हम पाथ। ये बता रहा है कि आप वेबसाइट के कौन से पेज पे हैं। तो इस तरीके से ये वाला जो पार्ट होता है इसी को बोलते हैं पाथ। तो यही कंपोनेंट होते हैं यूआरएल के, जो कि हमारे इस क्वेश्चन में पूछे गए थे। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका ये कंप्लीट हो गया है, यहाँ से लेके यहाँ तक आपका ये आंसर कंप्लीट हो गया है। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है व्हाट इज़ डायनामिक कंटेंट, मतलब कि डायनामिक कंटेंट क्या होता है ये आपको बताना है। तो देखिए जब मैंने आपको चैप्टर एक्सप्लेन करा था तो डायनामिक कंटेंट को भी मैंने आपको बताया था। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। आंसर देखिए रहा आपके सामने। तो क्या होता है डायनामिक कंटेंट? डायनामिक कंटेंट जो है वो ऐसे वेब कंटेंट को बोलते हैं जो कि यूजर की रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग वहाँ पे डिस्प्ले होता है, मतलब कि जो वेबसाइट होती है उस पर डिस्प्ले होता है। मतलब कि अगर मैं सिंपल टर्म में बोलूँ तो डायनामिक कंटेंट जो है ऐसे वेब कंटेंट को बोलते हैं जो कि वेबसाइट पे चेंज होता रहता है। जो अभी दिख रहा है आपको, हो सकता है एक घंटे बाद ना दिखे या दो घंटे बाद ना दिखे, मतलब जो कंटेंट है वो आपका चेंज होता रहता है। तो ऐसा जो कंटेंट होता है उसको बोलते हैं डायनामिक कंटेंट। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का आंसर आपका ये हो गया। मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, शॉर्ट में बता दिया। अगर आपको डिटेल में समझना है अच्छे से तो आप जो है एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो देखिए, वहाँ पे जो है मैंने डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप जो है उसको देख सकते हैं। यहाँ पे जो है मैं आपके क्वेश्चन आंसर करवा रहा हूँ, इसलिए मैं जो है शॉर्ट में आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब देखते हैं next question, question number third. तो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है देखिए, what is the difference between web portal and website. तो इस क्वेश्चन में जो है आपको बताना है कि वेब पोर्टल और वेबसाइट में डिफरेंस क्या होता है। तो देखिए वेब पोर्टल और वेबसाइट को हमने अच्छे से डिस्कस करा था और आप लोगों को पता भी होगा, अगर नहीं पता तो यहाँ पे समझ लीजिए। देखिए वेब पोर्टल की अगर हम बात करें तो वेब पोर्टल क्या है, एक तरीके का गेटवे है जिसमें कि इंटरनेट की सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। मतलब वेब पोर्टल भी एक तरीके की वेबसाइट ही होती है जहाँ पे क्या होती है, इंटरनेट की सर्विसेज अवेलेबल होती हैं। और अगर वेबसाइट की बात करें तो वेबसाइट क्या है, कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस है। और जो वेबसाइट के वेब पेज होते हैं वो कंटेन करके रखते हैं इन्फॉर्मेशन, जैसे कि इमेज है, वीडियो है या फिर कोई और डिजिटल मीडिया हो सकती है। और ये सारे पेज क्या होते हैं, आपस में लिंक होते हैं। सेकंड डिफरेंस की अगर हम बात करें तो सेकंड डिफरेंस ये है कि आपको वेब पोर्टल में ऑथेंटिकेशन की रिक्वायरमेंट हो सकती है, मतलब कि लॉगिन करने की रिक्वायरमेंट आपको पड़ सकती है वेब पोर्टल में। लेकिन वेबसाइट में ऐसी ऑथेंटिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, मतलब यहाँ पे जो है कंटेंट कोई भी देख सकता है, आपको लॉगिन करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, मतलब कंपलसरी नहीं है कि आपको लॉगिन करना ही करना है। वेब पोर्टल में ये कंडीशन हो सकती है। इसके अलावा थर्ड डिफरेंस की बात करें तो जो वेब पोर्टल होता है वो करता क्या है सिंपली, मतलब कि एक ऐसी वेबसाइट है जहाँ पे कि दूसरे वेबसाइट के वेब पेजेस लिंक रहते हैं, मतलब कि आपको सिर्फ और सिर्फ लिंक प्रोवाइड करे जाते हैं। तो वेब पोर्टल को हम कह सकते हैं एक ऐसी वेबसाइट जहाँ पे कि दूसरे वेबसाइट के सिर्फ आपको लिंक देखने को मिलते हैं, तो उसे बोलते हैं वेब पोर्टल। लेकिन अगर हम बात करें वेबसाइट की तो वेबसाइट में क्या होता है, खुद के वेब पेज आपस में लिंक होते हैं, किसी दूसरे वेबसाइट के वेब पेज लिंक नहीं होते हैं। ज़्यादातर क्या होता है उसी वेबसाइट के पेज जो हैं वो आपस में लिंक होते हैं जहाँ पे कि इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होती है। तो यही डिफरेंस होता है वेब पोर्टल और वेबसाइट में। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या है देखिए, what is news group, what role does news reader program play in using a news group. मतलब कि न्यूज़ ग्रुप क्या होता है और जो न्यूज़ रीडर प्रोग्राम होता है इसका क्या रोल होता है न्यूज़ ग्रुप में। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर भी। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा। पहले बात करते हैं न्यूज़ ग्रुप की कि न्यूज़ ग्रुप होता क्या है। तो न्यूज़ ग्रुप जो है वो ऑनलाइन डिस्कशन फोरम्स होते हैं जहाँ पे कि आप रिमोटली कनेक्टेड यूजर्स के साथ में कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं या किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पर डिस्कशन कर सकते हैं।
तो ये तो बात हो गई कि न्यूज़ ग्रुप होता क्या है। न्यूज़ ग्रुप सिंपली हम कह सकते हैं एक ऐसा फोरम, ऐसी वेबसाइट है जहाँ पे कि आप लोगों के साथ में इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, उनसे कोई टॉपिक पे इन्फॉर्मेशन को डिस्कस कर सकते हैं। अब बात करते हैं न्यूज़ रीडर सॉफ्टवेयर जो होता है उसका काम क्या होता है। तो देखिए न्यूज़ रीडर सॉफ्टवेयर जो होता है इसका काम होता है मैसेज को रीड करना और मैसेज को पोस्ट करना। मतलब कि एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो क्या कर सकता है, मैसेज को रीड कर सकता है और मैसेज को पोस्ट कर सकता है। तो सिंपली हम कह सकते हैं न्यूज़ रीडर जो है ऐसा प्रोग्राम है जो कि आपके कंप्यूटर पर रन होता है और आपको कनेक्ट करता है न्यूज़ सर्वर से, जिससे कि जो मैसेज हैं वो आपके न्यूज़ ग्रुप पर रीड किए जा सके। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, देखिए, define the markup language, give an example of markup language. तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि मार्कअप लैंग्वेज क्या होती है और एक मार्कअप लैंग्वेज का आपको एग्जाम्पल भी देना है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। तो आंसर क्या है, देखिए, बात करें अगर हम मार्कअप लैंग्वेज की, तो मार्कअप लैंग्वेज क्या होती है, एक कंप्लीट कोड पैकेज होता है जो कि यूज़र को अलाउ करता है वेब पेज को क्रिएट करने के लिए। मतलब क्या है, एक ऐसा पैकेज है जिसकी हेल्प से आप वेब पेज को क्रिएट कर सकते हैं with the help of graphics. तो जितने भी वेब ब्राउजर होते हैं उनको इस तरीके से डिजाइन किया जाता है कि जो मार्कअप लैंग्वेज है उसको वो समझ पाएँ और जो है उसको सपोर्ट कर पाएँ। तो ये तो बात हो गई कि मार्कअप लैंग्वेज क्या होती है। अब बात करते हैं इसके एग्जाम्पल की। तो एच टी एम एल जो है वो मार्कअप लैंग्वेज का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे जो है हम लिख देंगे H T M L is an example of markup language. ये हो जाएगा हमारा मार्कअप लैंग्वेज का एग्जाम्पल। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, what are the different structural component of the web page, answer briefly. तो जो है आपको इस क्वेश्चन में बताना है कि वेब पेज के स्ट्रक्चरल कंपोनेंट क्या-क्या होते हैं, उनको जो है आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो चलिए देख लेते हैं। तो पहले अगर हम बात करें पहले कंपोनेंट की, देखिए बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं। पहला कंपोनेंट है टाइटल बार। तो टाइटल बार की बात करें, टाइटल बार का काम क्या होता है, ये जो है डिस्प्ले करती है टाइटल, मतलब जो भी वेब पेज का टाइटल होता है उसको जो है ये डिस्प्ले करती है। इसके अलावा सेकंड कंपोनेंट जो है वो आपका होता है मेन्यू, या फिर आप कह सकते हैं नेविगेशनल लिंक। तो मेन्यू जो है वो सेकंड कंपोनेंट है, जहां पे कि आपको ऑप्शन मिलते हैं कि आप जो है वेब पेज में मूव कर सकते हैं। इसके अलावा जो है हेडर एरिया होता है। अब इसमें क्या होता है, इसमें जो है कंपनी का लोगो रहता है या फिर कुछ और रिलेवेंट टेक्स्ट हो सकते हैं, या फिर वहां पे सर्च बॉक्स भी हो सकता है। इसके अलावा जो है आपका नेक्स्ट कंपोनेंट जो है वो कंटेंट एरिया होता है। अब कंटेंट एरिया का मतलब क्या है, ये जो है आपका मेन पेज होता है जहाँ पे कि कंटेंट डिस्प्ले हो रहा होता है। तो जो मेन कंटेंट होता है उसी को बोलते हैं हम कंटेंट एरिया। मतलब जितनी जगह में भी आपको कंटेंट दिखाई दे रहा है उसको बोलेंगे कंटेंट एरिया। इसके अलावा जो है आपका एक फुटर एरिया रहता है, और फुटर एरिया में क्या रहता है, इसमें जो है कॉपीराइट वगैरह की इन्फॉर्मेशन रहती है और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन हो सकती है या फिर प्राइवेसी पॉलिसी के बारे में वहाँ पे स्टेटमेंट हो सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपकी रहती है फुटर एरिया में। तो यही सारे जो हैं किसी भी वेब पेज के स्ट्रक्चरल कंपोनेंट होते हैं। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। तो क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, व्हाट इज अ प्रोटोकॉल। तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि प्रोटोकॉल क्या होता है। तो अगर हम बात करें प्रोटोकॉल की, तो प्रोटोकॉल क्या है, देखिए प्रोटोकॉल जो है वो सेट ऑफ रूल्स हैं जो कि डिटरमाइन करते हैं कि किस तरीके से जो है नेटवर्क में डेटा ट्रांसफर होगा, कंप्रेस होगा या फिर जो है स्क्रीन पर किस तरीके से प्रेजेंट होगा। तो ये जो है सेट ऑफ रूल हैं जो कि डिटरमाइन करते हैं डेटा का फ्लो, तो इन्हीं को बोलते हैं प्रोटोकॉल। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर। I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। तो क्वेश्चन नंबर एट में पूछा गया है what is TCP IP, मतलब कि टीसीपी आईपी क्या होता है। तो टीसीपी आईपी का आंसर क्या हो जाएगा, देखिए आंसर यहाँ पे दे रखा है। टीसीपी आईपी जो है दो प्रोटोकॉल से मिलकर बना है, टीसीपी एंड आईपी। तो टीसीपी की जो है फुल फॉर्म होती है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी की फुल फॉर्म होती है इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो ये जो है बेसिक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है इंटरनेट का, मतलब कि इंटरनेट पे बेसिक कम्युनिकेशन के लिए टीसीपी आईपी यूज होता है। तो इस क्वेश्चन के आंसर में बस इतना ही रहने देंगे, हमसे बस इतना ही पूछा गया है कि टीसीपी आईपी क्या होता है, तो इतना हमने बता दिया कि टीसीपी आईपी जो है वो बेसिक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है जो कि इंटरनेट पे यूज होता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, देखिए, write brief note on any three different type of blog. मतलब जो ब्लॉग के टाइप मैंने आपको एक्सप्लेन करे थे तो उनमें से कोई भी थ्री टाइप के आपको ब्लॉग को एक्सप्लेन यहाँ पे करना है, मतलब कि नोट लिखना है एक छोटा सा। तो बात कर लेते हैं कौन-कौन से थ्री टाइप के ब्लॉग हैं जो कि हम यहाँ लिख सकते हैं। देखिए पहले टाइप के ब्लॉग की बात करें तो है हमारा पर्सनल ब्लॉग। तो पर्सनल ब्लॉग क्या होता है, ये काफ़ी कॉमन और पॉपुलर टाइप का ब्लॉग है जिसको कि कोई पर्सन जो है मेंटेन करता है। मतलब कि ये ऐसा ब्लॉग है जिसको कि कोई एक पर्सन लिखता है और अपने बारे में इंफॉर्मेशन वहाँ पे पोस्ट करता है। वो अपने व्यूज़ डाल सकता है, अपने एक्सपीरियंस शेयर कर सकता है या कोई भी थॉट्स हैं उसके वो वहाँ पे शेयर कर सकता है। तो इस टाइप का जो ब्लॉग होता है उसको बोलते हैं पर्सनल ब्लॉग। सेकंड टाइप का जो ब्लॉग है that is company blog, मतलब कि ऐसा ब्लॉग जो कि एक कंपनी को डेडिकेटेड हो, मतलब कि इस ब्लॉग को जो है प्रोफेशनल्स या फिर कंपनी यूज़ करती हैं जिसपे कि वो अपने प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन डालती हैं कि भाई जो प्रोडक्ट है वो कब लॉन्च हो रहा है, उसके फीचर्स क्या हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर डिस्प्ले करती हैं। तो ऐसे जो ब्लॉग होते हैं उनको बोलते हैं कंपनी ब्लॉग। इसके अलावा थर्ड टाइप के ब्लॉग की बात करें तो ये है हमारा नॉन प्रॉफिट ब्लॉग। तो नॉन प्रॉफिट ब्लॉग जो है ऐसे ब्लॉग को बोलते हैं जहाँ पे कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो है इन्वॉल्व रहती हैं, जैसे कि जो एनजीओ वगैरह हैं वो इन्वॉल्व रहती हैं और वो जो है इस ब्लॉग को मेंटेन करते हैं। और इस ब्लॉग को जो है अवेयरनेस फैलाने के लिए या फिर मनी वगैरह को कलेक्ट करने के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। मनी का मतलब यहाँ पे डोनेशन वगैरह कलेक्ट करने के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। तो इस टाइप का जो ब्लॉग होता है उसको बोलते हैं नॉन प्रॉफिट ब्लॉग। तो ये कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन में आपसे क्या पूछा गया है, name any two popular web browser. तो इस क्वेश्चन में जो है आपको कोई भी दो वेब ब्राउजर के नेम लिख देने हैं जो कि काफ़ी पॉपुलर हैं। तो आंसर में देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया गूगल क्रोम और इंटरनेट एक्सप्लोरर। अगर आप चाहो तो इनके अलावा दूसरे वेब ब्राउजर को भी लिख सकते हो। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर। अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन को। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपसे पूछा गया है what is W W, मतलब कि जो आपका वर्ल्ड वाइड वेब है वो क्या होता है। तो देखिए ये रहा इसका आंसर।
वर्ल्ड वाइड वेब को जो है कॉमनली वेब भी बोला जाता है, जो कि एक तरीका है इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने का इंटरनेट से। मतलब कि कह सकते हैं जो वर्ल्ड वाइड वेब है वो इंटरनेट की ऐसी सर्विस है जो कि आपको इंटरनेट पे अवेलेबल इन्फॉर्मेशन को एक्सेस करने में हेल्प करती है। मतलब जितने भी डॉक्यूमेंट अवेलेबल हैं वो सारे ऑर्गेनाइज करके रखती है और आपको जो है उनका एक्सेस प्रोवाइड करने में हेल्प करती है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की। तो क्वेश्चन नंबर 12 में देखिए आपसे क्या पूछा गया है, write web extension given to the sites of the following types of organisations. तो इस क्वेश्चन में आपको यहाँ पे दो ऑर्गेनाइजेशन के टाइप दे रखी हैं। पहला है नेटवर्क ऑर्गेनाइजेशन, सेकंड है गवर्नमेंट एजेंसी। तो आपको बताना है कि इनके लिए जो डोमेन नेम एक्सटेंशन होती हैं, मतलब जो वेब एक्सटेंशन होती हैं, वो क्या रहती हैं। तो देखिए अगर हम बात करें पहले वाले की नेटवर्क ऑर्गेनाइजेशन की, तो नेटवर्क वाली जो वेबसाइट होती है उनकी रहती है डॉट नेट, ठीक है। इसी तरीके से जो गवर्नमेंट वेबसाइट्स होती हैं या फिर आप कह सकते हो गवर्नमेंट एजेंसीज होती हैं, उनकी जो वेब एक्सटेंशन होती है वो रहती है आपकी डॉट जी ओ वी। तो ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 को। तो क्वेश्चन नंबर 13 में क्या पूछा गया है, why the internet is called network of network, मतलब कि इंटरनेट को नेटवर्क का नेटवर्क क्यों बोलते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं इसका आंसर भी। देखिए ये रहा इसका आंसर। आंसर में क्या है, because there are many network which are linked to the internet. इसे नेटवर्क्स ऑफ नेटवर्क इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत सारे नेटवर्क लिंक रहते हैं। एंड इंटरनेट को जो है हम इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, ये जो हमारा मिलियंस ऑफ कंप्यूटर का नेटवर्क है जो कि आपस में कनेक्टेड है वर्ल्ड वाइड, तो इसीलिए इसको बोलते हैं नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14। तो इसमें पूछा गया है आपसे एक्सपेंड द फॉलोइंग एक्रोनियम्स, मतलब यहाँ पे दो एक्रोनियम्स दे रखे हैं आपके सामने और इनको आपको एक्सपेंड करना है। मतलब कि सिंपल टर्म में बात करें तो इनकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। तो पहला है आईएसपी, तो आईएसपी की फुल फॉर्म होती है internet service provider. And second है यूआरएल, तो यूआरएल की फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। तो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, how are hypertext and HTTP related, मतलब कि जो हाइपर टेक्स्ट है और एचटीटीपी जो है वो आपस में किस तरीके से रिलेटेड है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के आंसर की, तो हाइपर टेक्स्ट जो है वो एक सिस्टम है जिसमें कि डिफरेंट टाइप के डॉक्यूमेंट, फाइल या फिर आप कह सकते हो इमेज आपस में लिंक रहते हैं, एक दूसरे से लिंक रहते हैं। तो एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पे कि जो फाइल्स हैं, जो डॉक्यूमेंट हैं, जो भी मीडिया है वो आपस में लिंक रहती हैं। और अगर बात करें एचटीटीपी की, तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है किसको एक्सेस करने के लिए हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को। मतलब कि जो भी आपके हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट होते हैं उनको ट्रांसफर करने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है, एचटीटीपी।
इसीलिए हम कह सकते हैं ये दोनों जो है आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। तो ये कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 को। तो क्वेश्चन नंबर 16 में देखिए क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 16 में आपसे पूछा गया है how are an email address and URL different from each other. मतलब कि जो ईमेल एड्रेस होता है और जो आपका यूआरएल होता है वो एक दूसरे से डिफरेंट कैसे हैं। तो देखिए अगर हम बात करें ईमेल एड्रेस की, तो ईमेल एड्रेस क्या है, ये एक यूनिक एड्रेस है जिसकी हेल्प से जो है आप ईमेल को रिसीव कर सकते हैं। मतलब कि एक ऐसा एड्रेस है जहां पे कि आप ईमेल को रिसीव कर सकते हैं। जैसे कि पोस्टल मेल को रिसीव करने के लिए, मतलब कि जो हमारे पोस्ट ऑफिस वाले मेल आते हैं उनको रिसीव करने के लिए हमें अपना फिजिकल एड्रेस देना पड़ता है। उसी तरीके से जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में मेल आएंगे उनको रिसीव करने के लिए आपको ईमेल एड्रेस की रिक्वायरमेंट होती है। और जो ईमेल एड्रेस होता है उसमें दो पार्ट रहते हैं, एक यूजर नेम रहता है और सेकंड जो है डोमेन नेम होता है, जिसको कि सेपरेट किया जाता है एट द रेट के साइन से। मतलब कि ये जो साइन होता है एट द रेट वाला, इससे सेपरेट होता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल में देख सकते हैं Sachin at the rate Gmail dot com. तो ये जो हो गया हमारा यूजर नेम हो गया, और ये वाला जो पार्ट है ये हो जाएगा हमारा डोमेन नेम, जो जीमेल लिखा हुआ है इसे बोलेंगे हम डोमेन नेम, और डॉट कॉम जो है वो इसकी एक्सटेंशन हो जाएगी। तो ये तो बात हो गई कि ईमेल क्या होता है। अब अगर बात करें यूआरएल की, तो यूआरएल की फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, और ये जो है इंडिकेट करता है यूनिक एड्रेस को, मतलब कि किसी वेबसाइट के या वेब पेज के एड्रेस को आप बोल सकते हैं यूआरएल। तो किसी वेब पेज या फिर वेबसाइट को ओपन करने के लिए आपको जो है यूआरएल को टाइप करना पड़ता है एड्रेस बार में। किसके एड्रेस बार में? वेब ब्राउजर की एड्रेस बार में। जो भी वेब ब्राउजर होता है उसकी एड्रेस बार में जो है आप यूआरएल टाइप कर देंगे, तो जिस वेबसाइट या जिस वेब पेज का आप यूआरएल टाइप करेंगे वो ओपन हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है cricbuzz dot com slash cricket series. तो इस यूआरएल को वेब ब्राउजर के एड्रेस बार में जैसे ही लिख के मैं एंटर करूंगा तो ये वेब पेज जो है मेरा ओपन हो जाएगा। तो ये कंप्लीट हो गए हमारे इस चैप्टर के Theoretical Questions. अब डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के Application Based Questions को। तो Application Based Question में देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, Ishan is confuse between the term web page and website, help him in understanding the difference between both. मतलब कि ईशान जो है वो कंफ्यूज है वेब पेज और वेबसाइट में, उसे समझ नहीं आ रहा है कि वेब पेज क्या होता है और वेबसाइट क्या होता है। तो आपको जो है डिफरेंस यहाँ पे बताना है। तो सिंपली हमें यहाँ पे वेबसाइट और वेब पेज में डिफरेंस बता देना है। तो देखिए आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, आंसर देखिए मैंने यहाँ पे लिख रखा है website is a collection of web page and website contain information on particular subject. मतलब कि वेबसाइट क्या है, वेब पेजेस का कलेक्शन है जहां पे कि किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे इंफॉर्मेशन अवेलेबल रहती है। लेकिन वेब पेज जो है वेबसाइट के इंडिविजुअल पेज को बोलते हैं, मतलब कि किसी भी वेबसाइट का जो पेज होता है उसको बोलते हैं हम वेब पेज। तो यही डिफरेंस है दोनों में, वेबसाइट और वेब पेज में। तो ये कंप्लीट हो गया पहले Application Based Question का आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए question number 2, in the URL. यहाँ पे देखिए यूआरएल दे रखा है आपके सामने, यहाँ तक जो है यूआरएल दे रखा है, यहाँ से लेके यहाँ तक है यूआरएल। तो इसमें पूछा गया है कि ये वाला जो कंपोनेंट है ये क्या है, मतलब जो एचटीटीपी लिखा हुआ है इसे क्या बोलते हैं।
और ये वाला जो कंपोनेंट है इसको क्या बोलते हैं, एंड इसी तरीके से ये वाला जो कंपोनेंट है मतलब कि डॉट कॉम जो लिखा हुआ है इसको हम क्या बोलते हैं। तो देखिए हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं जो एच टी टी पी वाला पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं हम, स्कीम। तो इसका आंसर हो जाएगा स्कीम। और बात करें इस वाले कंपोनेंट की तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है W W W dot discovery adventures. तो यहाँ पे दो चीज़ें दे रखी हैं, एक तो आपका हो जाएगा होस्ट और एक हो जाएगा आपका डोमेन नेम। तो इसीलिए जो डब्ल्यू डब्ल्यू वाला पार्ट है वो तो हो जाएगा आपका होस्ट, और जो डिस्कवरी एडवेंचर्स लिखा हुआ है ये हो जाएगा आपका डोमेन नेम। इसके अलावा अगर हम बात करें इस थर्ड वाले की, यहाँ पे देखिए डॉट कॉम था, तो डॉट कॉम को क्या बोलते हैं हम, डोमेन नेम एक्सटेंशन। ये जो है हमारी डोमेन नेम एक्सटेंशन है, या फिर आप जो है इसको लिख सकते हो वेब एक्सटेंशन, जो कि इंडिकेट कर रही है कि ये जो वेबसाइट है वो कॉमर्शियल वेबसाइट है। तो ये हो गया सेकंड Application Based Question का आंसर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। तो थर्ड क्वेश्चन क्या है, देखिए थर्ड क्वेश्चन में आपसे बोला गया है use the keyword given below to complete the paragraph. यहाँ पे जो है आपके सामने एक पैराग्राफ है और यहाँ पे कुछ कीवर्ड दे रखे हैं, तो ये जो है आपको फिल करने हैं जिससे कि ये पैराग्राफ पूरा आपका कंप्लीट हो जाए। तो चलिए कंप्लीट करते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, मेघना want to access internet, she opens the dash. Dash क्या ओपन करा उसने, मतलब कि मेघना जो है इंटरनेट को एक्सेस करना चाहती है, तो उसने क्या ओपन करा, उसने सबसे पहले ओपन करा वेब ब्राउजर। तो यहाँ पे आ जाएगा ब्राउजर। देखिए यहाँ पे मैंने लिख दिया ब्राउजर। देन क्या करा उसने, देन टाइप द, ये आपका गलत हो गया है, यहाँ पे नहीं, इस तरीके से नहीं आएगा, ये मैंने एक्स्ट्रा लिख दिया है यहाँ पे, ये गलती से लिख गया है। तो यहाँ पे इसके बाद में उसने क्या टाइप करा, then type the web address. Web address आएगा आपका यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा देखिए वेब एड्रेस। किसका एड्रेस करा, ऑफ द वेबसाइट। तो यहाँ पे आ जाएगा website which consist of multiple, मतलब किससे कंसिस्ट होकर बनी है वेबसाइट, वेब पेजेस से। तो यहाँ पे आ जाएगा वेब पेजेस। तो इस तरीके से जो ये आपका सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा, मतलब ये जो पैराग्राफ है आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। तो सिंपल मतलब क्या हुआ इसका, मेघना जो है इंटरनेट को एक्सेस करना चाहती है, तो उसने सबसे पहले वेब ब्राउजर को ओपन करा, उसके बाद जो है उसने वेब एड्रेस टाइप करा, किसका, वेबसाइट का, और जिस वेबसाइट का वेब एड्रेस टाइप करा वो जो है बहुत सारे वेब पेजेस को कंटेन करे हुए है। तो यहाँ पे जो है वेब पेजेस लास्ट वाले ऑप्शन में आ जाएगा। तो इस तरीके से ये आपका कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर, मतलब कि जो आपका थर्ड Application Based Question था वो आपका कंप्लीट हो गया है। तो स्टूडेंट इसी के साथ में chapter 1 के जितने भी क्वेश्चन आंसर थे वो मैंने आपको कंप्लीट करा दिए। आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए स्टूडेंट आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जो हम class 10 के सेकंड चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। So student that's it for this video, thanks for watching.